Hello friends, only one Usha channel पर आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, aaj ham hari methi और aalu ki puriyan banaenge जो खाने में बहुत ज़्यादा tasty लगेंगी और जिनको बनाने में समय भी कम लगेगा। तो फ्रेंड्स, आलू methi ki puriyan कैसी banani है तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने आधा केजी मेथी ले लिया है। इनको मैंने अच्छे से तोड़ लिया है। इनके डंठल को अलग कर दिए हैं और पत्तियों को अलग कर लिए हैं और इनको मैंने तोड़ करके अच्छे से धो लिया है और धो के सुखा लिया है। और इनको मैंने बारीक देखिए काट भी लिया है। जितना बारीक काट सके आप काट लीजिए। अब मैंने चार आलू ले लिया है और इनको हम ग्रेट कर लेंगे। आलूओं को गर्म नहीं ग्रेट करना है, आलू ठंडा हो जाए तब आप ग्रेट करिए। इनको ग्रेट करके रख लेंगे। ये देखिए, आप चाहें तो आलूओं को मैश भी कर सकते हैं। तो इसको हमने मेथी में रख लिया है। अब इसमें हम दो कटोरी के करीब आटा डाल देंगे। आटा गेहूँ का डालेंगे। ये देखिए, दो कटोरी मैंने आटा डाल दिया है और दो से तीन चम्मच मैंने सूजी डाल दिया है और आधी चम्मच हल्दी, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स, हींग थोड़ा सा और अजवाइन मैंने क्रश करके डाल दिया है। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा कलौंजी डाल दिए हैं और नमक स्वाद अनुसार डाले हैं। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और तब हम पानी डालेंगे, क्योंकि आलू है तो पहले मिक्स कर लेते हैं फिर पानी डालते हैं। हरी पत्तियाँ पानी रिलीज करती हैं, इसलिए इसमें पानी हम थोड़ा ही डालेंगे। तो देखिए, थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसको अच्छे से गूँथ लेंगे हम। डो को टाइट रखेंगे, नरम डो नहीं तैयार करेंगे क्योंकि इनको दस मिनट के लिए रेस्ट पे भी रखना है। तो पहले टाइट डो बनाएँगे, उसके बाद इनको नरम डो बनाएँगे इनका। तो देखिए, इनको अच्छे से हम गूँथ ले रहे हैं। आपको बहुत ज़्यादा सॉफ्ट मुलायम पूरियाँ चाहिए तो आप इसमें सूजी न डालें, लेकिन मैंने सूजी डाला है, इससे थोड़ा सा पूरियाँ अच्छी बनेंगी और एकदम फूली फूली रहेंगी और जल्दी पिचकेंगी नहीं। अब दो चम्मच हम इसमें ऑयल डाल देंगे और इसको फिर थोड़ा सा गूँथेंगे आटे को। फ्रेंड्स, यहाँ पे आप आटे के हिसाब से मेथी की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। इस तरह आपको चार से पाँच मिनट लग जाएँगे आटे को गूँथने में। और इस तरह देखिए, आटा मेरा गूँथ के तैयार हो गया है। अब इसको रख दिए हैं दस मिनट के लिए रेस्ट पे। दस मिनट हो चुका है फ्रेंड्स। अब चलिए पूरियाँ बनाते हैं। तो थोड़ी सी मैंने आटे को निकाल लिया है, इनकी लोइयाँ बनाएँगे छोटा छोटा। पूरी के हिसाब से आपको बड़ा या छोटा जितना मोटा रखना है आप उस हिसाब से ले सकते हैं। तो देखिए, इस तरह मैंने ढेर सारे निकाल लिए हैं और छोटे-छोटे बना लिए हैं। अब इनको हम बेलेंगे। तो सबसे पहले होलसे पे हम थोड़ा सा तेल लगा दिए हैं। आप चाहें तो थोड़ा सा आटा छिड़क सकते हैं और उससे भी बेल सकते हैं। अब हम इनको बेल लेंगे।
बेलने से पहले आप चेक कर सकते हैं कि आपका आटा बहुत ज़्यादा सख्त तो नहीं है। यदि आटा बहुत ज़्यादा सख्त है तो आप थोड़ा सा पानी डाल करके उसको फिर से गूँथ लीजिए। ये देखिए, इस तरह हम ढेर सारी पूरियाँ बना के रख लेंगे। तो फ्रेंड्स, मेरी रेसिपी आपको अच्छी लग रही होगी तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, आटा जो है कि बहुत ज़्यादा नरम नहीं है तो ये होलसे पे चिपक भी नहीं रहा है। आसानी से बेला भी जा रहा है और वापस निकल भी आ रहा है। ऑयल गरम हो गया है, अब इसको हम पहले चेक कर लेते हैं। तो देखिए मैंने थोड़ा सा आटा डाला है और इसको मैंने चेक कर लिया है। अब हम इसमें बेली हुई पूरियाँ डालेंगे और तीन से चार पूरियाँ डाल देंगे फ्राई होने के लिए। फ्लेम को मीडियम रखेंगे। हाई फ्लेम पे पूरियों को नहीं तलना है, नहीं तो पूरियाँ अंदर से कच्ची रह जाएँगी। फ्रेंड्स, आप देख पा रहे होंगे कि पूरियाँ कितने अच्छे से फूल रही हैं। अब इनको हम पलट लेंगे। एक एक करके सारी पूरियों को पलट लेंगे और इस तरह भी इनको होने देंगे। तो फ्रेंड्स, एक बार आपको फिर से याद दिला दें कि आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही होगी तो मेरे चैनल ओनली वन उषा को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और वीडियो को लाइक करिएगा। और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगती है। तो फ्रेंड्स, पूरियों को हमें बहुत ज़्यादा लाल नहीं करना है, हल्दी की वजह से ज़्यादा लाल नहीं होंगी। अब देखिए, इस तरह कलर आएगा तो हम इनको निकाल लेंगे। तो अब हम पूरियों को निकाल ले रहे हैं प्लेट में। इस तरह देखिए कितनी फूली फूली पूरियाँ दिख रही हैं। खाने का मन कर रहा है ना फ्रेंड्स? इन पूरियों को आप आलू गोभी की सब्ज़ी, चाय या सॉस किसी के साथ भी खाएँगे, सभी के साथ ये पूरियाँ खाने में बहुत ही टेस्टी लगेंगी। तो मैंने दूसरी पूरियाँ भी ऑयल में डाल दिया है तलने के लिए। देखिए बेली हुई। अब इनको भी हम तल लेंगे उसी तरह। ये पूरी आप सुबह के नाश्ते में या शाम के नाश्ते में भी बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरह आप आलू और methi ki puri बनाएँगे तो जो आलू और methi की पूरियाँ नहीं खाते हैं वो भी आपसे बार बार मांग करके खाएँगे। तो फ्रेंड्स, आलू मेथी की लाजवाब पूरियाँ तैयार हो गई हैं। देखिए कितनी क्रिस्पी दिख रही हैं पूरियाँ। मैंने इन पूरियों को आलू गोभी की सब्ज़ी के साथ सर्व किया है। Thanks for watching my video.